माने क्रिय मंत्रिय जी धन्यवाद उपसभापती जी माने उपसभापती जी दिनांग 3 फरवरी 2022 को सायंकाल लगबग 5 बचकर 20 बजे श्री असदुद्दिन ओवेसी सांसद लोकसभा किठोर मेरट उत्तरप्रदेश के जन्समपर कारेकम करने के बाद दिल्ली लोट रहे थे जब उनका काफला छीजारसी टोल प्लाजा नेशनल हाइवे 9 थाना पिल्खुवा जन्पद हापूर उत्तरप्रदेश से गुजरा था दो अग्यात व्यक्तियों द्वारा उनके काफले पर गोलिया चलाईगी इस घटना में श्री ओवेसी सुरक्सित बज गए लेकिन उनके वाहन के निचले हिस्से में तीन गोलियों के निसान दिखाई दे उक्त घटना को तीन गवाहो द्वारा देखा भी गया इस संदर में एक प्रथम सुचना रिपोर्ट अपराद संक्या 45 बटा 22 अंतरकत धारा 307 भारतियत डंड सहिता और धारा 7 अपराधिक कानून संसोधन अधिनियम 1932 धाना पिल्खुआ जनपध हापुड में पंजिकरूत किया गया और इसकी विवेचना की जा रही है श्री ओवेसी का जनपध हापुड में पूर्व से कोई कारेकरम नियत नहीं था घटना सल का निरिक्षन किया गया विवेचना के क्रम में स्थानिय पुलिस ने तवरित कारेवाही करते हुए दो अभियुक्तों को गिरपतार किया और उनसे दो अनधिकृत पिस्तल प्रत्येक से एक-एक और एक अल्टो कार की बरामत की गई है गटना स्तल और वहन का फोरेंट्सिक्स टीम द्वारा सुक्समत्या से जांच किया जा रहा है और साक्स एकत्रित किये जा रहे है दोनों अभियुक्तों से उत्तरपदेश पुलिस द्वारा पुष्टाच की जा रहे है जनपद में कानून और व्योस्ता की स्थिती नियंत्रण में और सामान्य है कडी सतरत्ता भी बरती जा रहे है केंद्रिया गुरू मंत्राले द्वारा तुरंत ही राज्य सरकार से रिपोर्ट प्राप्ट की गई है पहले भी कई मौकों पर केंद्रिया सुरक्षा एजन्ट्यों के खत्रे के आकलन के आधार पर स्री ओवेसी को सुरक्षा प्रदान करने के लिए केंद्रा सरकार ने निर्देश जारी किये है लेकिन स्री ओवेसी ध्वारा सुरक्सा लेने की लिए अनिच्छा के कारण दिल्ली पुलिस और तेलंगणा पुलिस उन्हें सुरक्सा देने का प्रयास सफल नहीं हो पाए स्री ओवेसी के खत्रे का पुनम उल्यांकन कराय गाय है और खत्रे के आकलन के आधार पर उनका दिल्ली में बुलेट प्रूप कार के साथ अखिल भारतिय स्तर पर क्यांद्रे रिजव पूलिस बलकी जैड स्रैने की सुरक्सा प्रदान गी गई है मेरा बक्तवे समाप तुहा मगर हमारे पास जो मौखी सुचनाए स्री ओवेसी के द्वारा बेजी गई उन्होंने अभी भी सुरक्सा लेने से इनकार किया है मैं सदन के माध्यम से स्री ओवेसी को विननती करना चाहूंगा कि वो ततकाल सुरक्सा ले ले और हम सब की चिंता का समदान करे धन्यवाद